Ek Khidki, खिड़की यानी विंडो, जो हमारे लिए एक कमरे के अंदर प्रकाश और वायु संचार का एक माध्यम होता है, है ना। खिड़की से अक्सर हम यही कामना रखते हैं कि कमरे के अंदर शुद्ध हवा और प्रकाश फैलाएं, या फिर बारिश के मौसम में खिड़की से हम टिप टिप बरसते बारिश को देखते हैं, उसका आस्वादन करते हैं। लेकिन लिटरेचर में, साहित्य में विंडो को एक मेटाफर के रूप में अक्सर प्रयोग में लाया जाता है। जॉर्ज हर्बर्ट की कविता the Windows, Philip Larkin की कविता हाई विंडोज़ कुछ उदाहरण हैं। हिंदी में आए तो विनोद कुमार शुक्ल जी की एक उपन्यास है दीवार में Ek Khidki रहती है, और ये वाला अशोक वाजपेयी जी की कविता Ek Khidki. लिटरेचर में विंडो को एक मीडिएटिंग एंटिटी के रूप में सिंबलाइज किया जाता है, that is connection of inner space with the external world. George Herbert ने अपनी कविता में विंडोज़ के ज़रिए बाहरी दुनिया का जो ईश्वरीय तत्व है उसे भीतर लोगों के हृदय तक पहुंचाने का एक माध्यम के रूप में दर्शाया है। तो वहीं फिलिप लार्किन्स ने खिड़की से बाहर केवल शून्य आकाश को देखकर नथिंगनेस, नोवेयरनेस के फीलिंग को उजागर किया। यहाँ अशोक वाजपेयी जी की कविता Ek Khidki इन दोनों का ही एक मिश्रित रूप है शायद। यहाँ उम्मीद की खिड़की खुले रहने की बात हो रही है। मौसम बदले न बदले, हमें उम्मीद की कम से कम, कम से कम एक खिड़की तो खुली रखनी चाहिए। मौसम का बदलना यहाँ जीवन में परिवर्तन को सूचित करती है। बारिश के बाद धूप का आना, इंद्रधनुष का प्रकट होना हमें सुखद अनुभव प्रदान करती है। वैसे ही जीवन में सुख एवं दुख बदल बदल कर आते ही रहते हैं। लेकिन कवि अशोक वाजपेयी जी कहते हैं कि अगर कभी ऐसा हो कि मौसम न बदले, यानी आपके जीवन में एक बार दुख की घटा छा गई तो जाने का नाम ही न ले रही हो, तो भी, तो भी हमें उम्मीद नहीं छोड़ना चाहिए। कम से कम उम्मीद की एक खिड़की खुली रखनी चाहिए। One should not lose hope. मौसम बदले न बदले, हमें उम्मीद की कम से कम एक खिड़की तो खुली रखनी चाहिए। शायद कोई गृहिणी वसंती रेशम में लिपटी उस वृक्ष के नीचे किसी अज्ञात देवता के लिए छोड़ गई हो फूल, अक्षत और मधुरिमा। तो कवि आगे कहते हैं कि शायद हो सके किसी गृहिणी ने जो वसंती रेशम में लिपटी उस वृक्ष के नीचे किसी अज्ञात देवता के लिए कुछ छोड़ गई हो, कुछ प्रसाद वगैरह, फूल या फिर कोई मधुर फल छोड़ गई हो। अक्षत, अक्षत यानी किसी के द्वारा अपवित्र न किया गया फल फूल, जो हम अक्सर पूजा के लिए एकदम फ्रेश फल और फूल लेते हैं। तो यहाँ कवि कहते हैं कि उम्मीद की एक खिड़की अगर आप खुले रखेंगे तो उससे क्या होता है कि शायद, शायद बाहरी दुनिया में पूजा में लीन किसी व्यक्ति का पुण्य का असर तुम पर पड़े। उस खुली खिड़की से आप देख रहे हो और अगर संयोगवश, संयोगवश किसी वृक्ष के नीचे शायद किसी गृहिणी ने काफ़ी भक्ति और श्रद्धा से पूजा अर्पण करने के बाद किसी अज्ञात देवता के लिए फूल एवं फल प्रसाद के रूप में अर्पित किए हों, शायद हो सकता है। और उस श्रद्धा भाव का जो पॉजिटिव वाइब है वो शायद उस खुली खिड़की से आप तक पहुंचे, है ना। आप जब काफ़ी परेशान हो, डिप्रेस्ड हो, आपको कुछ न सूझ रहा हो कि क्या करें क्या ना करें, तो ऐसे में शायद भक्तिपूर्ण वातावरण को देखने मात्र से आपके मन को सुकून मिल सकता है। भले ही आपने वो फूल एवं फल न चढ़ाए हों, किसी और ने चढ़ाए हों, किसी गृहिणी ने चढ़ाए हों जिसे आपको, जिससे आपका कोई परिचय नहीं है, लेकिन कई बार ऐसे शांतिपूर्ण दृश्य देखने मात्र से हमारा उत्साह वापस आ सकता है। और ये तभी साध्य है जब आप उम्मीद की कम से कम एक खिड़की को खुले रखें। मौसम बदले न बदले, हमें उम्मीद की कम से कम एक खिड़की तो खुली रखनी चाहिए। शायद कोई गृहिणी वसंती रेशम में लिपटी उस वृक्ष के नीचे किसी अज्ञात देवता के लिए छोड़ गई हो फूल, अक्षत और मधुरिमा। हो सकता है किसी बच्चे की गेंद बजाय अनंत में खोने के हमारे कमरे के अंदर आ गिरे और उसे लौटाई जा सके। और ये भी हो सकता है कि जो खुली खिड़की है वो घर के अंदर इनर स्पेस में रहने वालों के लिए ही नहीं, बाहरी जगत के लोगों के लिए भी उपयोगी सिद्ध हो सकता है। जैसे हो सकता है मानो किसी बच्चे की गेंद आपकी खिड़की के अंदर आ गिरी और आपको पता है उस बच्चे के लिए वो गेंद कितनी अहमियत रखती है। गेंद अगर कहीं अनंत में खो जाती तो वो कितना परेशान होता। लेकिन अगर संयोगवश मानो वो गेंद आपकी खुली खिड़की के द्वारा आपके कमरे में आ गिरी है और आप उस गेंद को उसे वापस लौटाएंगे तो वो कितना खुश होगा। बच्चे को लगेगा उसे उसकी सबसे कीमती चीज़ वापस मिल गई।
हालांकि हमारे लिए वो केवल एक सस्ती सी गेंद हो सकती है, है ना। तो यहाँ कवि अशोक वाजपेयी जी खिड़की के खुले रहने से अंदर बैठा व्यक्ति बाहरी दुनिया की भी मदद कर सकता है, यही सूचित करते हैं। क्योंकि अक्सर आम लोगों को लगता है कि खिड़की बाहर से अंदर की ओर प्रकाश एवं वायु के संचार के लिए मात्र एक माध्यम है, लेकिन नहीं, विंडो इनर स्पेस और आउटर स्पेस दोनों को कनेक्ट करने का एक माध्यम है। इसलिए कवि कहते हैं कि मौसम बदले न बदले, हमें उम्मीद की कम से कम एक खिड़की तो खुली रखनी चाहिए, क्योंकि कई बार हो सकता है अंदर बैठने वाला डिप्रेस्ड हो तो बाहर किसी अज्ञात देवता के लिए अर्पित फूल और फल को देखकर उसके मन में भी शांति मिले। और कई बार ऐसे भी हो सकता है कि बाहर खेलते बच्चे की गेंद अंदर आ जाए और अंदर से हम उस खिड़की के द्वारा उसे वापस लौटा सकें और उसे शांति मिले, उस बच्चे को खुशी मिले। तो ये जो खिड़की है, बाहर और अंदर की दुनिया को कनेक्ट करने वाला एक माध्यम है, जिससे दोनों को लाभ होता है। तो इसीलिए उम्मीद को कभी नहीं छोड़ना चाहिए। उम्मीद की कम से कम एक खिड़की को तो आप खुला ही छोड़िए। देवासुर संग्राम से लहूलुहान कोई बूढ़ा शब्द शायद शायद बाहर की ठंड से ठिठुरता किसी कविता की हल्की आंच में कुछ देर आराम करके रुकना चाहे। देवों और असुरों का संग्राम जो पुराणों में अंकित है, यानी कि अच्छाई और बुराई का आपसी द्वंद्व, यह हर काल में हर ज़माने में चलता है। अच्छाई और बुराई का आपस में संग्राम, और ऐसे में इस देवासुर संग्राम में घायल लहूलुहान शायद किसी बूढ़े शब्द को किसी नई कविता का आश्वासन चाहिए हो। शायद आपकी कविता किसी दूसरे को सुकून पहुंचाए। बाहर ठंड से ठिठुरता किसी को काव्य का सौंदर्य शायद आश्वस्त करे, शायद। तो ये तभी ना संभव है जब आप कम से कम उम्मीद की एक खिड़की खुला रखें, है ना। अंतिम पद्यांश तक आते आते कवि काफ़ी आशावादी दिखते हैं। वे कहते हैं, हम अपने समय की हारी होड़ लगाएं और दांव पर लगा दें अपनी हिम्मत, चाहत, सब कुछ। होड़ लगाना यानी पूरी शक्ति से कम्पीट करना। अंतिम पद्यांश तक आते आते कवि काफ़ी आशावादी हो जाते हैं। वे कहते हैं, हम अपने समय की हारी होड़ लगाएं और दांव पर लगा दें अपनी हिम्मत, चाहत, सब कुछ। होड़ लगाना यानी पूरी शक्ति से कम्पीट करना। और ऐसे में हमारा अस्त्र क्या-क्या होना चाहिए?
हमारी पूरी ताकत, हिम्मत, चाहत, सब कुछ, यानी अपनी पूरी एनर्जी जीवन रूपी संघर्षों का मुकाबला करने में लगा देना चाहिए। और इन सारी ताकतों को लगाने के बावजूद अगर, अगर कहीं तुम हार गए, गिरने को हो, तो तब भी तुम्हारे पास एक अंतिम किंतु सबसे महत्वपूर्ण अस्त्र तो बाकी रहेगा ही, वो है तुम्हारी प्रार्थना, तुम्हारी ईश्वर के प्रति विश्वास और आस्था। तभी कवि कहते हैं, हम अपने समय की हारी होड़ लगाएँ और दांव पर लगा दें अपनी हिम्मत, चाहत, सब कुछ, पर एक खिड़की तो खुली रखनी चाहिए ताकि हारने और गिरने के पहले हम अंधेरे में अपने अंतिम अस्त्र की तरह फेंक सकें चमकती हुई अपनी फिर भी बची रह गई प्रार्थना। और इसके लिए भी ज़रूरी है कि एक खिड़की तो खुले रहने दें ताकि हारने और गिरने के पहले हम अंधेरे में फेंक सकें चमकती हुई अपनी बची रह गई प्रार्थना। तो कविता का सार क्या है? हमें उम्मीद कभी नहीं छोड़ना चाहिए। We should never lose hope. न जाने खिड़की के बाहर से कोई आशा की किरण दिखाई दे या फिर अंदर से आप स्वयं किसी के जीवन को प्रकाशित कर सकें। और अगर कुछ भी कामयाब ना हुआ तो कम से कम ईश्वरीय सत्ता से प्रार्थना तो की जा सकती है। तो कविता बेसिकली उम्मीद पर केंद्रित है। उम्मीद कविता पर रखी गई है और ठीक उसी प्रकार कवि को बाहरी दुनिया पर भी उम्मीद रखना होता है, है ना। ये सब खिड़की नामक एक कॉमन मीडिएटर के द्वारा होता है। कविता में तीन संदर्भों के द्वारा इसे कवि ने व्यक्त किया है। एक, गृहिणी द्वारा किसी अज्ञात देवता को किए गए पूजा अर्चन से भीतर बैठे व्यक्ति के अंदर भी उम्मीद जगता है। ठीक उसी प्रकार बच्चे की गेंद जो खिड़की से भीतर गिर जाती है उसे वापस लौटाकर बच्चे का उम्मीद कायम रहता है। और तीसरे संदर्भ में देवासुर संग्राम से लहूलुहान यानी अच्छाई और बुराई के नित्य प्रति होने वाले संघर्ष से जब कोई बूढ़ा शब्द बेसहाय हो जाता है, यानी जब कोई साहित्यकार सत्ता से भिड़कर हताश हो जाता है, निराश हो जाता है, तो ऐसे में खिड़की के भीतर से कविता की हल्की आंच शायद शायद उस हारे हुए हताश साहित्यकार को उम्मीद की किरण दिलाए।
और अंत तक आते आते कवि प्रार्थना रूपी इटर्नल उम्मीद को थामे रखने का संदेश देते हैं, क्योंकि बाकी सब कुछ क्योंकि बाकी सब कुछ दाव पर लगाकर लड़ने पर भी यदि आप गिरने को हो तो प्रार्थना रूपी उम्मीद आपको सहारा दे सकती है। ठीक है ना? कवि अशोक वाजपेयी जी ललित कला अकेडमी के चेयरमैन रह चुके हैं, जो कि India's National Academy of Arts है। और साथ ही he bagged the Sahitya Akademi Award in the year 1994 for his poetry collection कहीं नहीं वहीं। Okay fine, until we meet next time, it's bye from here.